नमस्कार, मैं हूं ब्रिजेश श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश भौकाल टाइट है। इस वक्त हम मौजूद हैं प्रभु राम की जन्मस्थली अयोध्या में। अयोध्या जिसको पूरी दुनिया में अयोध्या की शोहरत है प्रभु राम की जन्मस्थली के रूप में। इस वक्त अयोध्या में भव्य राम मंदिर बन रहा है और राम मंदिर की अलख 500 सालों से जग रही है। लोग इंतजार कर रहे हैं कि कब अयोध्या में राम मंदिर बने और ये राम मंदिर और ये अयोध्या देश की सियासत का एक बड़ा केंद्र रहा है। ऐसे में अगर देखा जाए तो इस अयोध्या से ही पूरे उत्तर प्रदेश की सियासत ऑपरेट होती है। कहते हैं अयोध्या में मंदिर अब बनने लगा है, भगवा अब सजने लगा है। तो आखिर किस तरह का यहाँ पर हालात है, किस तरीके की राजनीति, इसको समझेंगे। महाराज जी, मंदिर अब बनने लगा है, भगवा अब सजने लगा है, कितना महत्वपूर्ण है ये पूरे देश की सियासत के लिए?
पूरे देश में आपके चैनल के माध्यम से बताऊं कि मंदिर तो आप देख ही रहे हैं किस तरह का भव्य दिव्य नव्य बन रहा है, और उसी तरह से अभी आपने भगवा की बात की, भगवा अयोध्या ही नहीं अपितु पूरे देश पर, पूरे देश पर भगवा रंग छा रहा है। और बिल्कुल अब आप सोच सकते हैं कि अब आप जैसे पत्रकार जो है, जो चैनलों में चल रहे हैं, वो भी भगवा लेकर के चलने को अपने आप को गौरवान्वित।
हम लोग भी, आ, भगवा रंग में आ गए हैं। नहीं तो प्रभु राम की, प्रभु राम की तपस्थली में आके तो सब भगवामय हो जाते हैं।
बिल्कुल राम की नगरी है और भगवान श्री राम के सन्निधि में आ करके और भगवामय होना भी, और भगवा, भगवा के सानिध्य में, राम के सानिध्य में जो आता है वो अपने आप को भी गौरवान्वित महसूस करता है। और आप देख रहे हैं कि जितने भी लोग आए हैं, आप जो भी जनमानस को देख रहे हैं, वो भी भगवामय हो करके और राम के सानिध्य में किसी के मस्तक पे राम, किसी के चेहरे पे राम माने लिख करके लोग चलने का अपने को सौभाग्य समझ रहे हैं। तो यह राममय नगरी है, अयोध्या में ही, ही नहीं पूरे विश्व में राम ने राममय नगरी होने जा रही है।
सबसे बड़ी बात यह है कि बात जब चुनाव की आती है तो अलग-अलग तरीके के मुद्दे होते हैं, अलग-अलग तरीके से सियासत होती है। कोई जातीय सियासत करता है, कोई धर्म की सियासत करता है, जबरदस्त तरीके से राजनीति चलती है। अयोध्या में कोई राजनीति दिखाई देती है क्या?
देखिए, ये जो धर्म की राजनीति होती थी, धर्म की जो सियासत होती थी, जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, मैं आपको कहना चाहता हूं, मैं मुस्लिम होने के नाते मैं कहना चाहता हूं कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी का डर दिखाकर लोग सत्ता हासिल किया करते थे और अपने बातों पे खरा नहीं उत-, उतरा करते थे, वास्तव में भारतीय जनता पार्टी ने मुसलमानों के लिए कहा तो कुछ नहीं, लेकिन किया इतना कि शायद जो दल सत्ता में आती थी, उन जो आश्वासन देती थी, उसका पूरा भरपाई भारतीय जनता पार्टी ने मुसलमानों के साथ किया है। इसके लिए आज मैं बता रहा हूं, अयोध्या, ये अयोध्या नगरी आप देख रहे हैं, ये सपा और बसपा और कांग्रेस के सरकारों में देखा गया है। जिस तरीके से, अ, वो देख लीजिए आज जो ये चमक रहा है अयोध्या, वो कभी
अच्छा, सबसे बड़ी बात लो भाई, मारा जाता है, अशरफ मारे जाते हैं और गुलाम मारा जाता है, ट्वीट आते हैं, आ, मतलब एक तरह अश्रुपूरित विदाई भी दी जाती है। लोगों को लगता है जैसे मान लीजिए कुछ जो है सब कुछ तबाह हो गया, सब कुछ बर्बाद हो गया। आखिर ऐसा ये ये चश्मे का असर है कि वजह क्या है, क्यों दुख होता है जब कोई अपराधी मारा जाता है?
मैं आपके चैनल के माध्यम से इतना ही कहूंगा कि भावनाओं में लोग ना बहें। आज देश विकास के रास्ते पे आगे बढ़ रहा है, देश में गुंडे माफियाओं का सफाया हो रहा है, तो उस पे लोग जात ना देखें, ये देखें कि आज पार्टी, भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से उत्तर प्रदेश में खुशहाली ला रही है, इस पे सभी को सहयोग।
महाराज जी एक चीज ये बताइए, ये प्रभु राम की जन्मस्थली है, राम में पूरा देश है, इस समय हर तरफ राम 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 चर्चा हो रही है जो है, आपको लगता है आपकी अयोध्या रामनगरी के तौर पर विकसित हो रही है, रामनगरी के तौर पर डेवलप हो रही है?
देखिए, रामो विग्रहवान धर्म, राम जो है साक्षात धर्म के मूर्ति हैं। स ये सनातन है, यह सनातन है, आदि नहीं अनादि से चला आ रहा है। तो राम जो है विग्रहवान धर्म है और अयोध्या जो है अपितु पूरे विश्व में इसका जो है सर्वोच्च पद जाने के लिए है और पूरे विश्व का निगाह अयोध्या पे टिकी हुई है। अयोध्या जो है, जो कहा जा रहा है कि अखंड भारत की जो कल्पना है वह साकार हो रही है। अयोध्या पूरे विश्व का संदेश बन के जाएगा। राम जो है समस्त धर्मों के जो है सर्वश्रेष्ठ धर्म है।
देखिए, प्रभु राम पर लोगों की आस्था अनादिकाल से है, कुछ नया नहीं है, लेकिन प्रभु राम की नगरी क्या कुछ नई नवेले स्वरूप में या अपने आध्यात्मिक पौराणिक स्वरूप में जाती हुई दिखाई दे रही है क्या?
बिल्कुल प्राचीनतम और जो इसका कहा गया है कि अपि स्वर्णमयी लंका नमे लक्ष्मण रोचते जननी जनक भूमि से स्वर्गादपि गरीयसी, जो ये स्वर्ग से भी श्रेष्ठतम नगरी है, यह पूरे विश्व में अपनी ख्याति और सर्वोच्च पद के लिए जा रहा है। पूरे विश्व का निगाह अयोध्या पे है।
महाराज जी, पूरे विश्व की निगाह अयोध्या पर है, अयोध्या के साधु संत पर है, अयोध्या की जो है इस पूरी नगरी की रूपरेखा पर है। अभी मैं आ रहा था रास्ते में तो पूरा का पूरा रास्ता जो है उजड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। क्या ये चमन के गुलजार होने से पहले का पतझड़ है क्या?
जी जी, बहुत सही आपने कहा है कि चमन के गुलजार होने से पहले पतझड़ हुआ है और अयोध्या जिस प्रकार से भव्यता और सुंदरता में बनने जा रही है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद इस सरकार को और माननीय योगी आदित्यनाथ जी को और प्रधानमंत्री श्री मोदी जी को, क्योंकि अयोध्या नव और भव्य मंदिर राम जन्मभूमि जब से शिला पूजन अयोध्या में प्रधानमंत्री जी अयोध्या में पहुंच करके शिला पूजन किए, अयोध्या में लाखों की संख्या में श्रद्धालुओं की संख्या बढ़ चुकी है। अयोध्या में आवागमन बहुत तेज हो चुकी है। अयोध्या का सुंदरता भी बहुत भव्य और नभ्यतापूर्ण।
चुनाव हो रहा है, चुनाव में कोई अपोनेंट दिखाई दे रहा है क्या, या केवल राममय होकर के आप कुछ भी करो, राम के नाम पर जो है सारी चीजें पार हो जाएंगी?
नहीं नहीं, राम जी के नाम से ही तो हम सभी का सारा कार्य शुरू होता है, राम जी के ही नाम से सारे कार्य समाप्त होते हैं।
अयोध्या में जो भाजपा से विरोध में लड़ रहे हैं वो भी राम का नाम ले रहे हैं, जो समर्थन लड़ रहे हैं वो भी राम का नाम ले रहे हैं, तो फिर कैसे राम किसके साथ?
बिल्कुल सही आपने प्रश्न किया कि वो भी या नाम ले रहे हैं, कम से कम उनको देर सही दुरुस्त आए, क्योंकि जिन्होंने गोलियां यहाँ बरसाई थी, जिन्होंने यहाँ खून की नगरियां बहाई थी, आज वह भी राम के शरणागति और वो भी साधु संतों के बीच में आ करके और नतमस्तक टेक रहे हैं, घुटने टेक दिए। ये है राम का अस्तित्व, ये है अयोध्या, ये है अयोध्या और ये है राम।
वो तो कह रहे हैं, वो तो कह रहे हैं महाराज जी, महाराज जी, महाराज जी वो तो कह रहे हैं कि देखिए आपने भी राम का सियासी इस्तेमाल किया और हम भी चुनाव जीतने के लिए राम।
नहीं, सदा विरोध करने वाले राम को काल्पनिक कहने वाले आज राम के पद चिन्हों को चलने की बात कर रहे हैं। जो कहे कल काल्पनिक सदन में कहते थे, आज वही लोग आकर के और राम के, के और राम के अनुयायियों के शरणागति हो रहे हैं और हनुमान जी में आकर मस्तक टेक रहे हैं। वो है राम का अस्तित्व, वो है राम।
अच्छा, आप कहाँ से आए हैं?
हम तो यहीं से आए हैं।
आप यहीं के हैं? तब तो आपने अयोध्या को बदलते हुए भी खूब देखा होगा, राजनीति भी खूब देखी होगी।
खूब देखिए।
क्या लगता है यहाँ राम के नाम पे सब अपना काम निकाल रहे हैं क्या?
नहीं, राम के नाम पे नहीं, सब अपना अपना काम अपने हिसाब से निकाल।
तो राम के नाम पे कुछ काम भी हो रहा है कि नहीं?
बहुत काम हो रहा है, बहुत काम हो रहा है यहाँ, बहुत हो रहा है, बहुत ज़्यादा।
काम हो रहा है, हैं? अच्छा, आप इधर फिर से बिल्कुल महाराज जी, राम के नाम पर यहाँ लोग अपना काम निकाल रहे हैं या वाकई में राम जी का कोई काम कर रहे हैं?
अरे राम के बिना तो कोई काम हो ही नहीं सकता।
बिल्कुल, लेकिन राम के नाम से अपना काम निकाल रहे हैं यहाँ बहुत सारे लोग।
बिल्कुल यही होना चाहिए, क्योंकि मंगलम कौशलेंद्राय महनीय गुणाब्धय चक्रवर्ती तनुजाय सार्वभौमाय मंगलम। राम का नाम ही मंगलकारी है। भगवान जब भगवान का मंगलकारी कोई भी कार्य करेंगे, आइए भाई, तो निश्चित रूप से होगा। राम के नाम पर अपना काम नहीं निकाल रहे, हर काम में राम का नाम लेकर चल रहे हैं।
तो आपको लगता है कि जो अयोध्या जिस वैभव स्वरूप में जानी चाहिए थी, जिस पौराणिक स्वरूप की कल्पना आप सब लोगों ने की, हम सब लोगों ने रामचरितमानस से लेकर रामायण में जिस तरह की अयोध्या का जो है आ, मतलब दीदार किया, दर्शन किया, क्या उस तरह की अयोध्या बनती हुई नजर आ रही है क्या?
बिल्कुल, अयोध्या पहले से भी है, आप शायद बाद में आए हैं, लेकिन आप पहले से आएंगे तो देखेंगे पाँच पाँच सौ वर्ष पुराना मंदिर यहाँ पर है।
बिल्कुल, मैं वही कह रहा हूं, अपने पौराणिक वैभव स्वरूप में जो है।
जी बिल्कुल पौराणिक वैभव स्वरूप में है। यहाँ पर अंग्रेजों का भी शासन आया, उन लोगों ने अयोध्या में भी जगह जगह पत्थर लगाई है।
अब अयोध्या पुनः वैदिक सिटी के रूप में विकसित हो रही है। तो पौराणिक, धार्मिक, पर्यटन और वैदिक, ये सारे को समेट कर एक नई ऊर्जा और नई क्रांति के साथ में भव्य और दिव्य और नव्य अयोध्या बनने जा रही है।
अच्छा, ये नगर निगम बनी महाराज जी, ये नगर निगम बनाई गई ताकि कम से कम इसको बेहतर तरीके से, सिचुएटेड तरीके से डेवलप किया जा सके। कहीं डेवलपमेंट के नाम पर हैरेसमेंट तो नहीं हो रहा?
नहीं नहीं, हैरेसमेंट नहीं, बल्कि लोग उत्साहित हैं, खुश हैं।
हाँ, कि चीजें बदलें जो है कम से कम आ, सुंदर दिखाई दे।
जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो रूढ़बाजिता न रहे, नए सिरे से पर्यटन स्थल बढ़िया दिखाए, अयोध्या का विकास हो।
इकबाल भाई, लंबी लड़ाई, मतलब आप आप उस इतिहास के हिस्से हैं जो 2019 को एक फैसला आया, उसने अयोध्या की बहुत हद तक तस्वीर बदली, लेकिन क्या कभी इसका कौमी स्वरूप भी बदला क्या? क्या क्योंकि हम लोग बहुत साल से यहाँ कवर करते चले आ रहे थे, आज अयोध्या और 2019 से पहले के अयोध्या में फर्क क्या देखते हैं आप?
देखिए, अयोध्या में बहुत फर्क है। अयोध्या में रोडें भी बन रही हैं, इससे भी लोग खुश हैं और विकास भी हो रहा है, क्योंकि इससे इसको कोई झुठला नहीं सकता। जो काम हो रहा है उसको उसको जो है सच्चाई से बताया जाएगा। अयोध्या का विकास हो रहा है।
अच्छा, राजनीति, प्रदेश में राजनीति हिंदू बनाम मुस्लिम के साथ तमाम जोड़ने की कोशिश हो रही है। अतीक, अशरफ, मुख्तार जैसे उन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाइयों को लेकर के एक पक्ष जो है आरोप लगा रहा है, क्या उसका कोई असर अयोध्या में दिखाई देता है क्या?
देखिए, जहाँ तक सवाल कानून है, कानून अपना काम करता है। कानून में किसी का कोई कोई छेड़छाड़ नहीं है। जो अपराधी हो, देखिए ऐसा है, दुख तो किसी को नहीं हो रहा है।
लेकिन दुख क्यों होता है लोगों को?
जो कानून, नियम कानून देश में बने हुए हैं, अपराधी के लिए सजा जो बनी हुई है, नियम कानून वो चल रहा है, उसमें दुख किस बात की है।
अच्छा, अयोध्या को आप भी देखना चाहते थे कि अयोध्या डेवलप हो, अयोध्या के लोगों के लिए अयोध्या जो है बेहतर तरीके से दिखाई दे। आपको लगता कि आपके सपनों की अयोध्या बन रही है क्या?
देखिए, सपना तो सबका साकार हो रहा है। अयोध्या लोग, हम तो लोग बार बार कहते रहे कि अयोध्या में डेवलप जो है चाहिए, क्योंकि अयोध्या में रोडें जो है इतनी पतली थी कि एक, एक घंटे लग जाता है जो है, क्योंकि यहाँ सरजू नदी से हनुमानगढ़ तक जाने का केवल एक किलोमीटर का जो है फासला है, लेकिन घंटों जाम लग जाता है। सड़क इतनी पतली थी कि इतना बैटरी रिक्शा है जो रोड पे खड़े रहते हैं कि लोग जो है उनको हटाते हुए एक घंटे लग जाते हैं दर्शन करने में। तो, तो जो है डेवलप हो रहा है, सड़कें चौड़ी हो जाए, अच्छी बात है, हम भी खुश हैं, लोग भी खुश हैं।
अच्छा, आइए आइए इधर आइए आप भी। एक चीज ये बताइए, नगर निगम का चुनाव है, हर कोई दावेदारी कर रहा है, जो राम के खिलाफ थे वो भी राम का नाम लेकर के दावी दायर कर रहे हैं, और जो राम के साथ थे आरोप उन पर भी लगे कि राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट। क्या वाकई में यहाँ पर राम नाम के नाम पर लूट हुई है या राम नाम के नाम पे काम हुआ है?
देखिए, विरोधियों के परखच्चे उड़ जाएंगे। विरोधियों का काम है एक सूत्रीय विरोध करना। वो राम का विरोध करते हैं, राष्ट्र का विरोध करते हैं, भारतीय सनातन संस्कृति का विरोध करते हैं। जिस प्रकार से सनातन संस्कृति को जलाने का काम किया इन्होंने, रामचरितमानस को जलवाने का काम किया है और भगवान राम को काल्पनिक बताने का कार्य किया है। निश्चित ही आने वाला चुनाव जो मेयर का है उसमें इनके परखच्चे उड़ जाएंगे तथा 2024 का मार्ग
नाम तो आज भी वो, आज नाम तो वो भी राम का ले रहे हैं।
राम इनका सिर्फ राजनीतिक एजेंडा है। अभी तक ये कहते थे कि राम हम राजनीति में नहीं लाते हैं, लेकिन जब राम को बीच चौराहे पर उनके द्वारा उद्धृत उदार और उत्तम चरित्र मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के रामचरितमानस को जो सूत्रबद्ध तरीके से है भगवान राम का मर्यादा पुरुषोत्तम राम का चरित्र, उसी को चौराहे पर फूंक देते हैं और कहते हैं कि मैं राम को राजनीति में नहीं लाता। ये सिर्फ राजनीतिक एजेंडा बनाते हैं ये लोग। आज भारतीय जनता पार्टी भगवान राम और राष्ट्र का पर्यायवाची बनी है, परिचायक बनी है, निश्चित ही भारतीय जनता पार्टी।
अच्छा इकबाल भाई, क्या आप इनसे सहमत हैं कि जिस तरीके की राजनीति कर रहे हैं, कोई रामचरितमानस जला रहा है, कोई कह रहा है मैं नहीं मानता हूं, आज लेकिन चुनाव में सब राम राम कर रहे हैं?
देखिए, जहाँ धार्मिक मसले हैं तो धार्मिक ग्रंथों को कोई भी जलाएगा तो लोग विरोध करेंगे, तो विरोध करने वाले भी जो है वो गलत कर रहे हैं। वो जो जो है रामचरितमानस का जो अपना अपमान किए हैं वो उसको सबको बुरा लग रहा है, चाहे वो साधु संत हो चाहे गृहस्थ हो, क्योंकि राम को सभी मानते हैं, ग्रंथों को सभी मानते हैं।
अच्छा बबलू भाई, एक चीज ये बताइए, राम के लिए अल्लामा इकबाल ने भी कहा है कि वो इमाम हिंद हैं, तो कोई इमाम हिंद के तौर पर राम को जानता है और कोई प्रभु राम के नाम पर जो है, जो हिंदू आस्था वाले हैं वो तो जानते ही हैं। राम का चरित्र किसी भी धर्म किसी भी सीमाओं से परे है, फिर राम को लेकर इतनी कंट्रोवर्सी क्यों क्रिएट की जाती है?
देखिए, <clears throat> सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम हिंदुस्तानियों का डीएनए एक है और हम सब राम के वंशज हैं, राम हमारे पूर्वज हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, आपके चैनल के माध्यम से ये भी कहना चाहता हूं कि आप डायरी खोलकर कहीं लिख लीजिए, मेरे सांसों में और मेरे धड़कन में, एक एक धड़कन में राम बसे हुए हैं। जब भी
क्या बात है, क्या बात है, बहुत शानदार।
धड़कता है तो हर एक धड़कन में जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम निकलता है। और आपको बताता हूं, बता, बताना चाहता हूं, समाजवादियों का जमीन खिसक चुकी है। इसी चुनाव में, इसी चुनाव में इनके पूरे प्रदेश में जितने भी प्रत्याशी हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं, इन सब की जमानतें जब्त होगी। और भारतीय जनता पार्टी ने हर जगह विकास किया है, ये अयोध्या प्रमाण है, इसको आप देख लीजिए। और अब मुसलमानों को भारतीय जनता पार्टी से कोई परहेज नहीं है। अब भारतीय जनता पार्टी के साथ मुसलमान पूरी मुस्तैदी से खड़ा हुआ है, ये मैं बताना चाहता
अच्छा अच्छा, आप आप ये बताइए, जिस तरीके से बड़ा केंद्र है, एक तो मुसलमानों को डर दिखा करके कोई राजनीति कर रहा है, कोई मुसलमानों का डर दिखा के राजनीति कर रहा है, यानी कि कहते हैं भगवाधारी कहते हैं कि अगर हम नहीं आए तो मुसलमान आ जाएंगे, और बाकी विपक्षी दल कहते हैं कि भाई अगर जो है तुम हमारे साथ नहीं रहे तो वो आ जाएंगे। नहीं, मुसलमान का और को के बीच की जो लड़ाई है बड़ी दिलचस्प है। अयोध्या उसका सेंटर पॉइंट, आपको लगता है यहीं से सब एक साथ हो जाएंगे? इन्होंने कहा डीएनए एक है, सबको एक साथ कर लोगे आप लोग?
बिल्कुल ये सत्य कहा बबलू खान ने कि डीएनए एक है, और जो भी आपने कहा कि डर, किसी भी रूप से आज जितनी भी हमारे चाहे केंद्र की योजनाएं रही हो, चाहे उत्तर प्रदेश की सर योजनाएं रही हो, सबसे यदि कोई लाभान्वित हुआ है वो मुस्लिम हुआ है। बिना नाम लिए, किसी जा, जाति भेद संप्रदाय का नाम लिए सबसे लाभान्वित हो रहा तो मुस्लिम हो रहा। तो यह मुस्लिम समझ रहा कि भारतीय जनता पार्टी ने हमारे लिए क्या किया है और सपा, कांग्रेस, बसपा ने हमारे लिए क्या किया। इन लोगों ने केवल मुसलमान का शोषण किया है और काम करने का काम, यदि लाभान्वित करने का काम वो भारतीय जनता पार्टी ने किया।
नेपाल का संबंध वैसे भी अयोध्या के साथ बहुत है। मैं बहुत सारे लोगों के साथ मिला, उनका कहना था कि अयोध्या जानकीपुर से ज्यादा सुंदर नजर आती है जो है। अभी मैं खुद नेपाल गया था। आपको लगता है ये जो इसका पुरातन स्वरूप में लौटाया जा रहा है, इसको लेकर बहुत सारे पार्टियां करप्शन के, आम आदमी पार्टी कह रही है कि राम के नाम पर जमकर करप्शन हुआ, जमकर लूट हुई है, Samajwadi Party ये मुद्दा बना रही, क्या लगता है ये कोई मुद्दा इस बार प्रभावी होगा क्या यहाँ?
जितने भी मुद्दे हैं उन सभी विपक्षियों के मुद्दे हवा में उड़ने वाले हैं, कोई भी उनके पास मुद्दा नहीं है। जब मुद्दा नहीं तो मुद्दा बनाने का काम लखनऊ की धरती पर रामायण जला करके, रामचरितमानस को जलाकर उन्होंने मुद्दा बनाने का काम किया, लेकिन वो भी मुद्दा उनका विफल रहा। और रही बात आम आदमी पार्टी की, आम आदमी पार्टी क्या करेगी? आम आदमी पार्टी तो एक के साथ एक फ्री बांटने का जो काम करते हैं, आपने लखनऊ में, दिल्ली में देखा है कि क्या किया है। तो आम आदमी क्या पार्टी जिसका चर, चरित्र दोहरा हो वो क्या बताएगी? वो मुद्दे उसके पास क्या है? एक के साथ एक जो फ्री बांटता हो उसके पास कोई मुद्दे नहीं है, केवल दोगले मुद्दे।
अच्छा, अयोध्या को लेकर के लोगों के निशाने पर है अयोध्या हर एक तरीके से। यहाँ विकास हो रहा है, वहाँ करप्शन डाला जा रहा है, जहाँ पर काम नहीं हो रहा कि व्यापारियों को जाड़ा जा रहा है, मतलब वो तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर बार-बार ये कहा जा रहा है कि विकास के नाम पर दरअसल इसके अपने असली स्वरूप का विनाश किया जा रहा है। आप यहाँ के संत समाज से हैं, क्या सहमत हैं आप इससे?
एकदम सही कह रहा कहा जा रहा है, क्योंकि अयोध्या के जिस प्रकार से विकास हो रहा है, व्यापारियों को थोड़ा हानि हो रहा है, लेकिन आने वाले दिनों में जो लाभ होगा उनकी कई पीढ़ियां तक आनंद उसकी उठाएंगे, उनके बच्चे आनंद उसका लेगा। इसलिए अयोध्या का बहुत अच्छा विकास हो रहा है, इसमें किसी को नाराजगी नहीं है। जो भारतीय जनता पार्टी सरकार इस अयोध्या का विकास के लिए अग्रसर बढ़ करके सारे कामों को कर रही है, इसलिए व्यापार मंडल भी इस समय संतुष्ट है और सारे नगरवासी भी संतुष्ट हैं।
अच्छा, एक चीजें बताइए, अयोध्या पुरातन काल से है, अयोध्या के बाद आजादी के बाद तमाम सरकारें यहाँ पर आई गई, क्या किसी का आ, मतलब ध्यान इस तरफ गया ही नहीं, कभी सोचा ही नहीं कि अयोध्या को भी उसके पौराणिक स्वरूप में लाया जा सकता है, इतना सुंदर बनाया जा सकता है?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। हर सरकार का कुछ ना कुछ ध्यान है, क्योंकि अयोध्या कोई बाहर नहीं है, अयोध्या भी सरकार के हिस्से का ही है, अयोध्या उत्तर प्रदेश का ही है और उत्तर प्रदेश में जो भी सरकार बनी अयोध्या पर उसका कुछ ना कुछ ध्यान रहा।
बिल्कुल
ये अलग बात है कि उन लोग नहीं चाहते कि यहाँ डेवलपमेंट हो। कल्याण सिंह जी का पूरा ध्यान रहा। जब यहाँ विजय मल्होत्रा जी केंद्र में मंत्री थे तो 300 करोड़ रुपया उन्होंने यहाँ अवमुक्त किया था। इसलिए शुरू से ही लोगों का ध्यान कुछ रहा है। वीर बहादुर सिंह जी ने यहाँ रामपैड़ी का निर्माण शुरू कराया था, तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही ध्यान नहीं था।
लेकिन अयोध्या के नाम से लोगों को डर पैदा होता था। यह डर होता था कि कहीं दक्षिणपंथी राजनीति उभर न जाए। जो सेकुलर लोग थे, जो वामपंथी थे, वो तो सदैव ही भयभीत रहेंगे, इसलिए वो अयोध्या का डेवलपमेंट नहीं चाहते थे। वो ये नहीं चाहते कि अयोध्या चारों तरफ से लोग आवें, क्योंकि पूरे विश्व का केंद्र बिंदु अयोध्या है। राम पूरे विश्व के शासक थे और पूरे विश्व में कहीं भी आज भी खुदाई होती है तो वहाँ राम का प्रतीक, राम का चिन्ह, राम का स्मारक कुछ न कुछ वहाँ प्राप्त होता है। इसलिए पूरे विश्व पर पुनः राम राज्य की स्थापना न हो जाए, यह भय वामपंथी और सेकुलरवादियों को था। अब वह समय निकल गया है, बीत गया है। अब आप देश के अंदर देख रहे हैं कि सेकुलर वाले भी और वामपंथी भी पानी मांग रहे हैं कि किसी तरह हम जिंदा रह सकें।
अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए इश्यूज जरूरी है, मुद्दे जरूरी है, लेकिन मुद्दे क्या इस तरह के होने चाहिए कि आप कभी विरोध करने के उसमें राष्ट्र के, अपनी परंपराओं के, अपनी संस्कृति के विरोध में चले जाओ?
देखिए, ये वो बगुले हैं जो एक पांव पर खड़े हो मछलियों को धोखा देने, यानी कि जनता को धोखा देने की चेष्टा करते हैं, अपने आप को भगत साबित करके। ना ये राष्ट्रवादी हैं, ना ये राम के हैं, ये हैं तो सिर्फ एक राजनीति के और अपने निजी स्वार्थ के। ये निजी स्वार्थ के बसीभूत हो, चाहे राष्ट्र को जला दें, संस्कृति को जला दें, यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ता है। इन्हें ना सामाजिक मुद्दे का कोई ज्ञान है, ना सामाजिक मुद्दे से कोई मतलब है, ना राष्ट्र के कोई मुद्दे से मतलब है, और ना किसी व्यक्ति की धार्मिक भावनाओं का कहीं कोई।
वो तो कहते हैं मैं शूद्र हूं और शूद्रों के साथ रामचरितमानस में भी भेद हुआ है।
शूद्रों में नहीं रामचरितमानस में भेद हुआ है, इन गिद्धों के लिए रामचरितमानस में भेद हुआ है। ये वही शूद्र हैं, इन्हीं को ही शूद्र कहा गया है। ये वही लोग हैं जो ना राष्ट्र की सोचते हैं ना संस्कृति के सोचते हैं, उसी पर कुठाराघात होता है।
नहीं, नहीं, किसी सूत्र के लिए राम रामचरितमानस में कहीं हुआ ही नहीं है।
शूद्र, शूद्र कोई दुनिया में एक कोई जात बताइए जिसका नाम शूद्र हो, टाइटल शूद्र हो। अगर ऐसी कोई जाति हो तो हम जाते हैं अभी जल समाधि ले लें सरजू जी में, जैसे परमहंस लिया करते हैं। तो कोई जाति शूद्र नहीं है, शूद्र एक वर्ण व्यवस्था है और ऐसे लोग वर्ण व्यवस्था में शूद्र में चले जाते हैं जो ऐसा कार्य करते हैं। निश्चित ही स्वामी प्रसाद मौर्य शूद्र है, इसीलिए वो वैसा कार्य करता है। शूद्र कोई जाति नहीं है, ये बात स्पष्ट कर।
अच्छा, सबसे बड़ी बात है राजनीति के लिए कुछ भी चलेगा क्या?
हाँ, राजनीति सेकने के लिए कुछ भी बोला जा सकता, कुछ भी कहा जा सकता। राजनीति एक विडंबना
और लिबरल होने के नाते हम चाहे अपने आध्यात्मिक जो है मतलब, आ, महामानवों पर सवाल उठाएं, भगवान पर सवाल उठाएं, अपने धार्मिक ग्रंथों पर सवाल उठाएं, क्या ये काबिले बर्दाश्त है क्या?
नहीं, काबिले बर्दाश्त नहीं है, काबिले गौर है कि इस प्रकार होने के बाद भी देश के लोग पसंद कर रहे हैं, कैसे उनका समर्थन कर रहे हैं। और यही कारण है कि भारत आज भी विदेश के टेक्नोलॉजी पर निर्भर है। नहीं तो भारत के अंदर जितनी टेक्नोलॉजी है, जितनी वैभव थी, वो विश्व में कहीं नहीं था। लेकिन ये विडंबना बात एक दूसरे परस्पर का काट छांट के कारण ही है कि भारत अपने मूल स्वरूप में नहीं जा पाया।
कभी भी कोई भी राष्ट्र, कोई भी देश तब अपने तरक्की को लक्ष्य लक्षित करके वहां प्राप्त करता है जब वह अपने सांस्कृतिक स्वरूप में रहता है।
देखो इसमें भगवा भी साथ साथ मिला हुआ है ना जो है।
इस, इसीलिए तो ये सनातनी है, सनातनी लोग हैं और हिंदू राष्ट्र के, हिंदू राष्ट्र के समर्थक हैं, राम मंदिर के भी समर्थक रहे हैं।
हम भगवा के बीच में रहते हैं, भगवा के बीच में पले हैं।
अपितु इन्होंने बहुत दिन तक राम जन्मभूमि के लिए विपक्ष में जाकर जो है कोर्ट में मुकदमा लड़ा है, लेकिन ये हिंदू के राष्ट्र के लिए भी समर्थक है और राम मंदिर के लिए भी समर्थक।
नहीं, मुकदमे की लड़ाई कब्जेदारी की लड़ाई थी, कब्जेदारी खत्म तो अदावत खत्म। क्यों इकबाल भाई?
देखिए, जो फैसला हो गया वो हो गया, हम उसकी बात अब नहीं करते। हम हम तो चाहते हैं कि अयोध्या में है हो चाहे पूरे देश दुनिया में हो, शांति का माहौल होना चाहिए, विकास होना चाहिए, रोजगार होना चाहिए।
बबलू भाई एक चीज ये बताइए, लास्ट में कंक्लूड कर रहा हूं खाली, जो उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से सियासत हो रही, योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि अब यूपी में नो कर्फ्यू नो दंगा सब कुछ चंगा, वहां akhilesh yadav कहते हैं कहते हैं कि यूपी में हालात बिल्कुल खराब हैं, कानून व्यवस्था पटरी से उतर गई है, गुंडे माफिया यहां सरकार चला रहे हैं।
देखिए, उनको रास नहीं आ रहा है क्योंकि वो समाजवादी पहले थी। जब मुस्लिम समाज उनके साथ जुड़ा था, उन्होंने बेवकूफ बनाकर जोड़ा था, तब वो थी समाजवादी। अब इस समय वो हो गई है समाप्तवादी।
समाप्तवादी।
इस, इस समय वो हो गई समाप्तवादी। वो उनकी सरकारों में हजारों दंगे हमने देखा है। आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, दंगा एक भी नहीं, दंग हिंदू मुस्लिम दंगे के नाम पर एक मच्छर तक नहीं मरा।
अच्छा, वाकई में वाकई में यूपी में सब चंगा है क्या? नो दंगा सब चंगा?
बिल्कुल सब चंगा,
बिल्कुल सब चंगा है, जिनकी जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। वो अखिलेश जी को काला चश्मा लगा लिए हैं, उसको काला काला दिखाई पड़ता है।
यूपी में सब चंगा, akhilesh yadav हो गए नंगा।
क्या बात है, क्या बात है। आपको क्या लगता है सब चंगा है?
बिल्कुल चकाचक चंगा है, किसी भी तरह का नहीं है। जिस तरह से भी कहा मान जी ने कि काला चश्मा लगा करके वो देखते हैं, तो वास्तव में उस चश्मे को उतार करके देखेंगे तो उनको भी ये चंगा लगने लगे।
अच्छा, मुझे बड़ी दिलचस्प बात लगी कि चुनाव निकाय का है लेकिन निकाय को लेकर बाकी सब बात कर रहे हैं, यानी मुद्दा अब है ही नहीं क्या? नाली सड़क खड़ंजा कुछ विकास,
देखिए, विकास के मुद्दे पे आप अयोध्या की गलियों पे घूमे, चूंकि मेन रोड आप देख रहे हैं किस तरह से तोड़ करके और विकसित किया जा रहा है। और आने वाले जब आप द्वितीय जब 24 के चुनाव के कार्यकाल में आप आएंगे तो यहाँ राम मंदिर से लेकर के और जितना भी विकास है सब कुछ आपको दिखाई देगा। और अयोध्या के गलियों में जाएंगे तो किस तरह से चंगा आरसीसी रोडें, बाकायदे नालियाँ सब बन रही हैं।
सब कुछ चंगा।
सब चंगा योगी मोदी के राज में चंगा रहेगा, चंगा कभी समाप्त नहीं होगा। जय सिया राम।
आपको क्या लगता है?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अयोध्या में जो विकास हो रहा है भारतीय जनता पार्टी कर रही है।
तो यूपी में चुनाव का कोई मुद्दा नहीं बचा क्या? केवल यही बस बचा, केवल चंगा और दंगा?
राम राज्य हो गया तो अब क्या चुनाव होगा?
दंगे खत्म करना ही तो क्रेज है।
जब, जब राम ही राज्य में भारतीय जनता पार्टी सारे काम को कर रही है तो राम राज्य का तो आनंद वही लेगी कि दूसरा लेने आएगा।
ऐसा तो नहीं, भी चश्मों की बात हो रही थी, आप लोगों ने रामराज का इतना चश्मा दिखाया कि हकीकत लोग देख ही नहीं पा रहे हैं।
नहीं नहीं, चश्मा हमने लगाया ही नहीं है, न चश्मा दिखाया है। यूपी में हो रहा नहीं दंगा है, इसलिए सब कुछ चंगा है। और आप अयोध्या को देख लीजिए, त्रिभुवन विदित अवध जे करनौआ, बड़ा निक लागे अवध, बड़ा निक लागे राघव जी के गौआ, बड़ा निक लागे।
अच्छा, एक भजन के साथ सारे लोग जरा खत्म कर देते हैं इंक्लूड किए। हाँ,
और चारों तरफ राम राज्य है, चारों तरफ भगवान की महिमा है, क्योंकि
एक कोई छोटा सा भजन सुना दो, उसे खत्म कर रहे हैं प्रोग्राम।
महाराज जी भजन सुना ही रहे थे अभी, इतना सुंदर भजन था।
हाँ, कुछ एक चौपाई सुना दो प्रभु राम की।
महाराज जी से सुनिए।
महाराज जी आप सुना दीजिए कोई।
कौशलपुरी सोहई यही भांति, इतना सुंदर ये स्वरूप दिखाई देता है यहाँ पर। और भगवान स्वयं ही अयोध्या की प्रशंसा अपने श्रीमुख से करते हैं। अपने जो सखा लंका से विजय करके आते हैं तो अपने सखाओं को दिखाते हैं कि देखो ये अयोध्या कैसी सुंदर है। अवधपुरी मम पुरी सुहावनी, उत्तर दिश बह सरयू पावनी, जाम जनते बिनहि प्रयासा, मम समीप
विनय प्रयासा मम समीप नर पावही बासा, अद समीप नर पावही बासा।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे अयोध्या की जनता, ये है अयोध्या के साधु संत, आम आवाम, जो कह रहे हैं कि प्रभु राम ने त्रेता में ही बता दिया था कि अयोध्या कितनी खूबसूरत है और अब उसी खूबसूरती की तरफ, उसी पुरातन स्वरूप में जा रही है अयोध्या। और इस बार का जो चुनाव है, भले ही नाली सड़क खड़ंजे की कितनी बात होती हो, लेकिन अयोध्या में मुद्दा प्रभु राम है, प्रभु राम थे और प्रभु राम ही रहेंगे, और जो राम का काम करेगा उसी का नाम होगा। तो अयोध्या से इस खास पेशकश में बस इतना ही।